हेलो फ्रेंड्स आपका अपने चैनल प्रियम टेरेस गाडनिन एंड क्यूनरी में स्वागत है गाइस हम आप से बता दें कि जो हमारे कुछ नए सब्सक्राइबर हैं दोस्त हैं वो नहीं जानते होंगे कि यह हमारे चैनल का पुराना नाम था तो मैंने फिर से वही रख दी ह करनी दोस्त है कि हम अपने प्लांट्स को किस तरीके से रखे हैं और जो हमारे नीचे वला फ्लोर बन रहा है वो अभी कितना बन रहा है हमारी यही कोशिश रहेगी कि अपने प्लांट्स के साथ साथ हम अपने नीचे वाले फ्लोर को भी दिखा दें आप लोगों को तो जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा तो गाइस क्या है कि मैंने जैसा कि आप लोगों से पिछले वीडियो में सेयर की थी कि मैंने अपने सारे प्लांट्स को उपर च्छत पे लाए हैं और कुछ प्लांट्स अभी जो छोटे-छोटे हैं और कुछ बहुत बड़े हैं तो तो सब नीचे ही रखे हुए हैं तो यह हैं देखे किनारे किनारे मैंने प्लांट्स को रख दिये हैं और बीच में जो है इस्पेस खाली रख दिया है क्योंकि बच्चों का एक है कि अभी मकर संक्रांती आ रहा है तो थोड़ा से इस्पेस हम लोगों को पतंग उड़ाने के लिए छोड़ दीजिएगा क्यों कि हमारे बहुत सारे बच्चे जो रेंट पर रहते हैं उनके बच्चे और हमारे दो बच्चे और बहुत पांच्छा बच्चे हो गए हैं घर में तो इसलिए उन लोगों को स्पेस चाहिए तो इसलिए मैंने अपने सारे प्लांट्स को इधर किनारे प्रक दिया है तो चलि कि युदु के इसा काम कितना अच्छा किया है लिलियम का पॉता खिला हुआ है। आप लोग बहुत-बहु सारे दोस्त हमारे होंग उसको देख रहे होंगें खुद मैं इस बार फ Jose Time इसको ग्रोप Champions हो तो एह हमें बहुत ही खुबसूरत प्लावरे मुझे लगा है और इधर देखिए कलिंडूला का भी प्लांट जो अच्छे से ग्रोथ हो रहे हैं इस में नए नए वर्ड्स बन रहे हैं और इधर डेह लिया कि भी प्लांट जो कि एदम कुछ प्लांट हमारे थे कि बहुत कि प्लांट ज alone uses से एक लैन से मैंने रख दिया है और इधर असरी गूरण से मैं लाइन से मैंने रख दिया है और इधर मैं पूरनी और उत्राहे प्लांट में को रख दिया है और इधर देखिए एक नीवू का प्लांट्स था जो कि फर्टिलाइजर मेरा काम कर रहा है और यहां देखिए इसके फ्रूट्स भी बढ़ गए है तो इधर देखिए रोज का प्लांट्स मैं रखी हूँ और इधर कुछ समर प्लांट्स हमारे जोटकी डॉर्मेंसी में Yap गने बाइं दोस्तों और इधर हमारा जो जर्वेरा का प्लांट्स है इसकी भी अच्छी ग्रोथ है विहार कई से बड्स भी नीचे से निकले हुए है है और मिनियेचर रोज और कुंद का प्लांट जो है कुंद का प्लांट जो आँफ्लाओरिंस के अभी बनद हुआ है और इसमें नए नए बर्स आ रहे हैं और इधर देखिए यह सब समर के प्लांट्स हैं जो कि एकदम डॉर्मेशिम चले गए हैं बहुत सारे प्लांट्स और इधर देखिए इंगलिस रोज जो कि आप कैसी वीडियो में मैं दिखाई थी इसको एकदम मरनी के कगार पर आ गया और फ्लावरिंग भी जल्द ही शुरू हो जाएगी इसमें तो देखिए इसके मैंने एक अलग से अगर भी आपको चाहिए तो इसकी इंफॉर्मेशन मैं अलग से वीडियो इस पे अपलोड करूंगी और इधा सब समर के प्लांट्स हैं जो कि सारे डॉलमेंसिम चले गए हैं क्योंकि इसको मुझे छत पे लाना था नीचे वाले फ्लोर से वाले फ्लोर पे लाना था तो यह है हमारा कांड़ी का प्लांट्स जो कि एक दो फ्लावर इसमें अभी भी आ जा रहे हैं तो इधर सब हभीसकस के प्लांट्स लगे थैं कुछ तो फ्लावरिंग दे रहे हैं एक-डो करके और कुछ एकदम डॉर्म एनसी值 चले गए हैं ज्यादा तर तो एक-दो फ्लावर हर फ्लांट में आ रहे हैं दो-тीम फ्लावरिंग जो है हमारे कुछ नहीं आ रहे हैं उसमें से और इधर देखिए एक जोरा तो एक दम सुखनी का गार पर आ गया है मिर्शी गुड़ाल हम इसको कहते हैं यह भी अभी तक फ्लावरिंग दो चार फ्लावर इसमें आही जा रहे हैं इधर सब देखिए सब समर के प्लांट हैं जो कि सब डोर्मेंसी में चले गए हैं गाईस तो यहां मैं देखिए मदमालती को मैंने एक देड़ दो महीने पहले मैंने इसको बिना टाइम के रिपोर्ट कर दे थी जिसके वज़ा से सारी इसकी ब्रांचे सूख गई थी तो अभ के नीचे यह बोगन बीलिया की मैंने हार्ट फ्रूनिंग कर दी हूं और इधर चंपा भी डोर्मेंसी में चला गया है तो गाईस इधर है सब छोटे-छोटे पॉट में जो पर्शुलेन पर्शुलगा लगे थे और क्या बोलते हैं कुछ कटिंग और कुछ पॉधे इधर बिनका के और कुछ बहुत है इधर इलो बीरा के सब लगे हुए हैं छोटे-छोटे पॉट में और बड़े पॉट में तो इसको मैंने अभी इस कार्णल में रख दी हूं इधर देखिए पैंजी मेरा एक ही बचा है जो कि इसकी भी ग्रोथ अच्छी हो रही है फ्लारिंग यह उपर तीन अलमारियं बन गई हैं और इसके नीचे प्लेटफार्म जहां पे इधर गैस रखा जाएगा और इधर देखिए बगण में थोड़ा सी स्पेस छोड़ दिया गया है फ्रीज रुज रखने के लिए और इधर सामने खिड़की और कितना अच्छा लगेगा ज और ही सुन्दर लगने लगेगा इधर देखिए उपर से छोटे-छोटे खिड़की और सामने से भी खिड़की लग गई है और इधर देखिए एक बीच में जो है तो यहां दोस्तों किचन और कमरे के बीच में जो स्पेस थोड़ा सा बचा था उसमें हम लोग अलमारी बन गया है अलमारी को पर एक टार जिसको हम लोग बोलते हैं तो उसको भी अभी ढ़लवाना है बन उसके बाद उपर वाला दिवाल जुड़ जाएगा और इधर सामने से देखिए लाबी और फिर उधर सामने गेट लग जाएगा दरवाजा जो इंतरी जिससे होगी और यहां दोलने में और एक दूसरा कमरा यह है यहां जैसे दोस्तों दो ही कमरे बन रहे हैं और एक जैसा कि बहुत सारी लोग जानते ही होंगे एक शोटा सा कमरा पहले भी बढ़ चुका है तो यहां पूरा फ्लोर नहीं बनेगा आधे पर ही बन रहा है क्योंकि आधे से जो है इस थोड़ा सा खाली रखा जाएगा यहां सामने ताकि यह खूला रहे बैटने उड़नी के लिए भी आराम दे यहां देखे हमारा इंडोर प्लांट कैसे लोग घुसेड के इसमें रखे हुए हैं और हैंगिंग बास्केट इधर टंगे हुए हैं और इधर देखे मैंने लिए बास्केट भी लगे हुए हैं जैसा पहले लगे हुए थे तो गाइस क्या है कि हमने इस तरीके से पूछ अपने प्लांट को रखे हैं और इस तरीके से हर भी बंदर में हैं यहां रिका पाम और यह सब हैं बास्केट और पुछ इंडोर प्लांट्स इस कार्णर में इस तरीके से सब रखे हुए हैं और इधर बड़े गमले वाले जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि बड़े गमले और चोटी पॉट्स वाले सब इसी प्लोर पे हैं यह सब उठाने मानगा नहीं है कि हम इसको लेकि जाये ऊपर च्वाले छट पे रखें तो इधर कुछ ही व बड़ा वाला गुड़ाल था बड़े वाले पॉट में जो मैंने पिछली साल बनवाए हुए थे तो इसको भी यहीं हमने छोड़ दिया है यह सब उठाने मान का नहीं है कि कोई भी उठा नहीं सकता है इधर देखिए चमेली का भी प्लांट यहीं पर छोड़ दिये हैं हम इसमें भी दो एक फूल अभी भी आही जा रहे हैं क्योंकि हैं कर गया है तो इसको निकालना हमको सही नहीं लगा हम इसको इसी तरह से छोड़ दिया है तो आज का वीडियो हमारा यही था कुछ इस तरीके से हमारा फ्लोर यह वाला लग रहा है और कुछ प्लांट्स जो मै आती हूं दोस्तों गुडबाई सी यू टेक केर थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो बाबाई